हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप फिट और बेहतर होंगे। साथियों, मोटापे से हर कोई मुक्ति पाना चाहता है, हर कोई फिट रहना चाहता है, फिट दिखना चाहता है, हर कोई चाहता है कि उसके चेहरे पर तेज चमक हो। लोग इसके लिए खुद को मेंटेन भी रखते हैं। इसी तरह महिलाएं भी खुद को फिट रखने के लिए जिम, वर्कआउट, योग और अपनी डाइट का भी खासा ख्याल रखती हैं। लेकिन मैं आज आपसे बात करने वाली हूँ पोस्टपार्टम वेट के बारे में। साथियों, जब महिलाओं को बच्चा होता है उसके बाद जो वेट बढ़ता है उसे पोस्टपार्टम वेट कहते हैं। बहुत सी ऐसी महिलाएं हैं जो अपना पोस्टपार्टम वेट नहीं घटा पाती, लेकिन बॉलीवुड की चालीस साल की श्वेता तिवारी ने अपनी fitness को बरकरार रखने के लिए कम समय में ही अपना पोस्टपार्टम वेट घटा लिया। उन्होंने ये सब कैसे किया, क्या नुस्खे अपनाए? तो साथियों, देरी न करते हुए हम आज जानेंगे कि कैसे और किन नुस्खों से श्वेता तिवारी ने अपना वजन घटाया था। साथियों, श्वेता तिवारी ने चाहे कितने भी धारावाहिक फिल्में या शो किए हों, लेकिन उन्हें आज भी प्रेरणा के नाम से ही जाना जाता है। बिग बॉस फोर और कॉमेडी सर्कस की विजेता रही श्वेता तिवारी नए fitness गोल्स बनाती है। अपनी एक्टिंग और अदाओं से तो श्वेता ने हमें अपना फैन बनाया ही हुआ है, लेकिन एक और चीज जिसके हम कायल हैं वो है उनकी fitness. श्वेता तिवारी अपनी fitness और फिगर से अपने फैंस का दिल जीतने में पीछे नहीं है। साथियों, महिलाओं में सबसे बड़ा सवाल यही होता है कि पोस्टपार्टम यानी मां बनने के बाद बड़ा वजन कैसे घटाएं। हम अक्सर सोचते हैं कि बॉलीवुड की माओ के लिए पोस्टपार्टम वजन घटाना कोई मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि उनके पास एक्सपर्ट ट्रेनर्स होते हैं, चाहे बात करीना कपूर की हो या ऐश्वर्या राय की या किसी भी दूसरी हीरोइन की। यही कारण है कि श्वेता तिवारी का वेट लॉस हमारे लिए प्रेरणादायक है, क्योंकि श्वेता ने कोई एक्सट्रीम वर्कआउट ट्रेनिंग नहीं की है। आइए आपको खुलकर बताते हैं कि श्वेता तिवारी ने किस प्रकार अपना वजन घटाया है, क्या-क्या डाइट उन्होंने फॉलो की है और वो अपने पूरे दिन को किस प्रकार शेड्यूल करती है। साथियों, पोस्टपार्टम वजन घटाना आसान काम नहीं है। इस समय में अगर आपने अधिक एक्सरसाइज कर ली या गलत डाइट फॉलो की तो आपके शरीर में कमजोरी आ सकती है। साथ ही आप बच्चे को फीड भी करा रही होती हैं, इसलिए पोषण से समझौता करना आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। ऐसे में वजन घटाने के लिए इन बातों का विशेष ध्यान रखें।
संतुलित आहार लें। अपनी डाइट में विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन, फाइबर जरूर शामिल करें। टहलना, एक्सरसाइज करना डिलीवरी के चार हफ्ते बाद से शुरू करें। गुनगुना पानी पिएं, जितना हो सके बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करें। साथियों, ऐसी बहुत सी महिलाएं हैं जो बच्चा पैदा होने के बाद खुद पर ध्यान नहीं दे पाती। ऐसे में खुद की fitness पर अगर ध्यान न दिया जाए तो शरीर फूलने लगता है और मोटापा हो जाता है। दोस्तों, अगर आप अपनी सेहत के लिए अलर्ट हैं तो मोटापा कभी आपके पास नहीं आएगा। साथियों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। इसी तरह अपनी सेहत से जुड़ी सभी जानकारियों जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। चलिए साथियों, आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए Medically Speaking और रखिए हमेशा अपनी सेहत का पूरा ख्याल। नमस्कार।